दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पर प्रूफ देख सकते हो, मुझे इंस्टेंटली अकाउंट डिटेल्स मिल गया है, साथ में मुझे वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिला है, जो कि आप यहाँ पर प्रूफ देख सकते हो। इसी अकाउंट को मैंने आज ही ओपन किया था और इसका video kyc भी कंप्लीट हो गया है, जो कि मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये एक zero balance bank account रहने वाला है। इसी अकाउंट को ओपन करने के लिए कोई भी यहाँ पर आपको इनिशियल फंडिंग नहीं करना है। अगर आप मार्केट में अकाउंट ओपन करने के लिए जाओगे तो वहाँ पर आपको इनिशियल फंडिंग का एक अकाउंट देखने के लिए मिलता है, लेकिन ये जो मैं आपको अकाउंट बता रहा हूँ ना, यहाँ पर आपको इनिशियल फंडिंग की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप बिना किसी इनिशियल फंडिंग के साथ इस अकाउंट को ओपन कर सकती हो। और जो मैं आपको तरीका दिखाने वाला हूँ अप्लाई करके, उसी तरीके से अगर आप इस अकाउंट को अप्लाई करते हो तो यहाँ पर आप इजीली तरीके से इस अकाउंट का वर्चुअल डेबिट कार्ड को भी ले सकते हो और आप इस अकाउंट का वीडियो के थ्रू फुल kyc भी कंप्लीट करके आप लाइफ टाइम इस अकाउंट को इस्तेमाल कर सकती हो। अगर आप चाहते हो फिजिकल डेबिट कार्ड तो तब भी आप ऑनलाइन तरीके से फिजिकल डेबिट कार्ड इसी अकाउंट का अप्लाई कर सकती हो। तो चलिए जानते हैं किस तरह से आप इंडसइंड बैंक में ये जो zero balance bank account है इसको किस तरह से अप्लाई कर सकती हो। सबसे पहले गाइस आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसी एप्लीकेशन के अंदर क्या क्या फीचर्स मिलेगा यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको नीचे स्टार्ट नाउ का एक बटन देखने के लिए मिलेगा, आपको स्टार्ट नाउ वाला बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर को एंटर करना है। जो भी आप मोबाइल नंबर अपना बैंक अकाउंट के अंदर लिंक करना चाहते हो उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, do you have any referral, तो यहाँ पर आपको क्लिक करके यहाँ पर डिस्प्ले पे एक referral code आपको देखने के लिए मिलेगा, उसी referral code को एंटर referral code के जगह एंटर कर देना है। referral code को एंटर करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर और referral code तो यहाँ पर एंटर हो जाएगा। फिर नीचे आपको एक सबमिट का बटन देखने के लिए मिलता है, आपको सबमिट वाला बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट करते हो आपका जो मोबाइल नंबर अभी आपने एंटर किए थे उसमें ओटीपी जाता है, सिक्स डिजिट का ओटीपी जाएगा, तो उसी को यहाँ पर आपको एंटर करके सबमिट वाला बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट करने के बाद नीचे यहाँ पर आप देख सकते हो सेट एमपिन का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन का एमपिन को सेट करना है फोर डिजिट का, तो उसके लिए यहाँ पर आपको सेट एमपिन वाला बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्रिएट एमपिन जो ऑप्शन है ना, यहाँ पर आपको एमपिन रखना है। जो भी आप चार डिजिट का एमपिन सेट करना चाहते हो उसको यहाँ पर आपको एंटर करना है। एमपिन को कंफर्म करने के लिए दोबारा से री एंटर एमपिन वाला ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पर आपको एंटर करके नेक्स्ट वाला बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पूछा जाता है कि आप सिक्योरिटी ऐड करना चाहते हो, जैसे कि फेस आईडी और टच आईडी। अगर आप ऐड करना चाहते हो तो उसको आप इनेबल कर सकते हो। अगर आप चाहते हो बाद में करना तो आपको do it later वाला बटन पे क्लिक कर सकते हो। उसके बाद गाइस यहाँ पर इसी एप्लीकेशन के अंदर क्या क्या प्रोडक्ट देखने के लिए मिलेगा वो सब कुछ यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है। जैसे कि आप इस एप्लीकेशन के अंदर saving account, fix deposit, line of credit ले सकते हो, साथ में आप इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पर आप कर सकते हो स्टॉक के जरिए। लेकिन हमको तो सेविंग अकाउंट ओपन करना है तो हम सेविंग अकाउंट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद सेविंग अकाउंट के अंदर क्या क्या फीचर्स रहने वाला है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आपको हाई इंटरेस्ट रेट मिलेगा, आप यहाँ पर अप टू 6.75 परसेंट का आप इंटरेस्ट अर्न कर सकते हो पर एनम। साथ में आप यहाँ पर स्मार्टली तरीके से पेमेंट कर सकते हो और आप चाहे तो इसी अकाउंट को अपग्रेड भी कर सकते हो इन फ्यूचर अगर आपको करना है तो। उसके बाद गाइस अकाउंट ओपन करने के लिए नीचे एक बटन देखने के लिए मिलता है लेट्स गेट स्टार्टेड का, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर को एंटर करना है और फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अभी आपको अपना आधार नंबर को एंटर यहाँ पर करना है, फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है यानी कि लिंक है उसमें एक ओटीपी जाएगा, उसी ओटीपी को यहाँ पर आपको एंटर करके नेक्स्ट करना है। उसके बाद गाइस यहाँ पर आपको अपना डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएगा। जितने भी आपका आधार कार्ड में डिटेल्स होता है सभी डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे कि आपका name, gender, date of birth, साथ में जो भी आपका आधार कार्ड में एड्रेस है उसी एड्रेस यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप चाहते हो जो भी आपका कम्युनिकेशन एड्रेस है यानी कि करेंट एड्रेस है उसको डालना, तो आप यहाँ पर एट ए न्यू एड्रेस पे क्लिक करके एड्रेस डाल सकती हो। क्योंकि गाइस अगर आप फिजिकल डेबिट कार्ड अप्लाई करोगे तो इसी एड्रेस पे आपको सेंड कर दिया जाएगा, तो इसीलिए आप जो भी एड्रेस रखना चाहते हो एड्रेस को यहाँ पर आप एंटर कर सकती हो। उसके बाद कंटिन्यू वाला बटन आपको नीचे देखने के लिए मिलेगा, आपको कंटिन्यू वाला बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू करते हो अभी आपको अपना पर्सनल डिटेल्स देना होता है। पर्सनल डिटेल्स में यहाँ पर आपको सबसे पहले आपका फादर्स नेम को एंटर करना है, उसके बाद मदर्स नेम को आप एंटर कीजिए। साथ में आप जो भी इस बैंक अकाउंट के अंदर ईमेल आईडी लिंक करना चाहते हो ईमेल एड्रेस को यहाँ पर आपको एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट करना है, सिंगल हो या मैरिड हो। फिर आपको नेक्स्ट वाला बटन पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको अपना प्रोफेशनल डिटेल्स देना होता है। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको अपना ऑक्यूपेशन का सिलेक्ट करना है, आप काम क्या करते हो, हाउस वाइफ हो या फिर स्टूडेंट हो या फिर कहीं जॉब करते हो तो आप सैलरी वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकती हो। खुद का बिजनेस है तो आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड को सिलेक्ट कर सकती हो। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको एनुअल इनकम को सिलेक्ट करना होता है, आपका एक साल के अंदर कितना इनकम हो जाता है। यहाँ पर आपको रेंज वाइज बताया गया है, तो आपको जो भी आपका रेंज में आता है इनकम एनुअली उसको यहाँ पर आपको सिलेक्ट करके नेक्स्ट वाला बटन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नॉमिनी ऐड करने के लिए एक ऑप्शन आएगा। अगर आप चाहते हो अपना बैंक अकाउंट के अंदर नॉमिनी ऐड करना तो आप येस वाला बटन पे क्लिक करके नॉमिनी का कंप्लीट नेम, डिटेल्स, एड्रेस आप यहाँ पर एंटर कर सकते हो। अगर आप चाहते हो अकाउंट ओपन हो जाने के बाद में आप नॉमिनी ऐड करना तो उसी केस के अंदर यहाँ पर आपको डू इट लेटर का ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ पर क्लिक करके बाद में भी नॉमिनी ऐड कर सकती हो। उसके बाद guys account creation in progress लिख के आ जाएगा, यहाँ पर काउंट डाउन करेगा और आपका डिटेल्स को वेरीफाई करेगा। फिर यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर जनरेट होकर आ जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो finally account creation is successful लिख के आ चुका है। यहाँ पर मुझे मेरा अकाउंट नंबर IFSC कोड देखने के लिए मिल गया है। आपका भी अपना अकाउंट नंबर IFSC कोड यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ में आपको अपना ईमेल आईडी के जरिए और एसएमएस के जरिए भी सेंड कर दिया जाता है, जो कि आप ऊपर में मैसेज देख सकते हो मेरे मोबाइल पे भी आ चुका है। देखिए गाइस अभी आपका अकाउंट ओपन हुआ है और ये जो अकाउंट ओपन हुआ है ये लिमिटेड KYC में हुआ है। अभी आपको फुल KYC करना है। फुल KYC करने के बाद आप लाइफ टाइम इस अकाउंट को इस्तेमाल कर सकती हो। नहीं तो अगर आप लिमिटेड KYC में रहने दोगे तो आपका जो अकाउंट होगा एक साल के लिए वैलिड होगा और एक साल के बाद आपका अकाउंट को स्टॉप कर दिया जाता है।
इसीलिए आपको फुल KYC करना जरूरी है। आप चाहे तो ब्रांच के थ्रू भी फुल KYC कर सकते हो और घर बैठे भी कर सकती हो। घर बैठे करने के लिए आप video kyc कर सकती हो और उसमें फुल KYC हो जाएगा। video kyc करने के लिए नीचे आपको एक बटन देखने के लिए मिलेगा प्रोसीड का, आपको प्रोसीड वाला बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड करते हो कुछ इस तरह से आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको इनिशियल फंडिंग करना है बोल के लिखा जाता है, लेकिन आपको दोस्तों इनिशियल फंडिंग नहीं करना है। बिना इनिशियल फंडिंग के साथ आप इस अकाउंट को फुल KYC में कन्वर्ट कर सकते हो। सबसे पहले तो यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आपको इनिशियल फंडिंग करना है तो आप यहाँ पर अमाउंट एंटर करके ऐड फंड वाला ऑप्शन पे क्लिक करके बैलेंस ऐड कर सकते हो, इनिशियल फंडिंग जो होता है। अगर आपको नहीं करना है, आप विदाउट फंडिंग के साथ video kyc करना चाहते हो तो उसी केस के अंदर यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है डू इट लेटर का, आपको do it later वाला बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पूछा जाता है क्या आप बिना किसी फंडिंग के साथ अकाउंट ओपन करना चाहते हो। यहाँ पर आपको येस और नो में यहाँ पर आंसर देना होता है। यहाँ पर आपको येस वाला बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस कांग्रेचुलेसन लिख के आ जाएगा। यहाँ पर आपको बता दिया जाता है आपका अकाउंट अभी तक कितना KYC हुआ है और कितना नहीं हुआ है, यानी कि लिमिटेड KYC में है और आपका अकाउंट वेरीफाई नहीं हुआ है। फुल KYC होने के बाद आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा लिख के यहाँ पर आता है। बेनिफिट क्या रहने वाला है वो यहाँ पर आप देख सकते हो। आपका जो अगर लिमिटेड KYC में अकाउंट रहेगा तो आपको वन लाख तक का यहाँ पर अमाउंट आप रख सकते हो और ये वन ईयर के लिए वैलिडिटी रहेगा। साथ में आप दो लाख अमाउंट तक का ट्रांजेक्शन कर सकती हो और जो आपका अकाउंट रहेगा वन ईयर के बाद स्टॉप कर दिया जाता है। अगर आप फुल KYC कर लेते हो, चाहे वीडियो के माध्यम से या फिर ब्रांच के माध्यम से, तो आपका जो अकाउंट बैलेंस रहेगा वो अनलिमिटेड रहेगा, आप अनलिमिटेड बैलेंस रख सकते हो। साथ में जो आपका अकाउंट का वैलिडिटी रहेगा वो लाइफ टाइम रहने वाला है और कोई भी यहाँ पर आपको ट्रांजेक्शन में रेस्ट्रिक्शन देखने के लिए नहीं मिलेगा। सो गाइस, अगर आप चाहते हो आप यहाँ पर video kyc करना तो नीचे आपको एक बटन देखने के लिए मिलता है स्टार्ट video kyc का, तो आपको स्टार्ट video kyc वाला बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद स्टार्ट your video KYC का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें बताया जाता है, जैसे कि आपको video KYC करने से पहले आपके पास कौन-कौन सा चीज़ें होना चाहिए और यहाँ पर मेंशन भी कर दिया गया है आपके पास ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए, साथ में आपके एक व्हाइट ब्लैंक पेपर होना चाहिए और ब्लू पेन, क्योंकि वहाँ पर आपको साइन करके आपको सिग्नेचर को भी अपलोड करना है चेकबुक इशू के लिए। साथ में जो आपका मोबाइल है उसमें कैमरा प्लस इंटरनेट कनेक्शन अच्छा होना चाहिए, तभी जाके आप video KYC कर सकती हो। और video KYC करने के लिए नीचे यहाँ पर आपको एक बटन देखने के लिए मिलता है येस I am ready का, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना लोकेशन और कैमरा साथ में माइक्रोफोन का परमिशन देना होगा, क्योंकि आप बात करोगे ना तो माइक्रोफोन एक्सेस होने वाला है, तो आपको कैमरा लोकेशन और माइक्रोफोन का परमिशन को अलाउ परमिशन वाला ऑप्शन पे क्लिक करके अलाउ कर देना है। उसके बाद video KYC स्टार्ट हो जाएगा। जो भी एजेंट होगा इंडसइंड बैंक का वो आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा। फिर आपको अपना डिटेल्स को कंफर्म करना है। डिटेल्स को कंफर्म करने के बाद आपको अपना पैन कार्ड को दिखाना होगा फोटो के साथ, साथ में आपको एक सेल्फी फोटो देना है और सिग्नेचर करके दिखाना है। एक बार video KYC कंप्लीट होने के बाद आपका अकाउंट को फुल KYC में कन्वर्ट कर दिया जाता है। उसके बाद आप अपना अकाउंट को लाइफ टाइम इस्तेमाल कर सकते हो और अपना अकाउंट के अंदर कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं रहने वाला है। इस अकाउंट को आप यहाँ पर आप देख सकते हो इंडस एप्लीकेशन के अंदर सारा कुछ आप मैनेज कर सकते हो। इस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
सभी कुछ आप इस एप्लीकेशन में मैनेज कर सकते हो, चाहे फंड ट्रांसफर हो या फिर कोई भी प्रोफाइल अपडेट हो, सारा कुछ आप इसमें कर सकते हो। अगर आपको फिजिकल डेबिट कार्ड चाहिए तो आप इसमें भी आप मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए अप्लाई कर सकती हो। सो गाइस, कुछ इस तरह से आप इंडसइंड बैंक में एक zero balance bank account open कर सकते हो।